दिविनिंग प्यारे बच्चों मैं हूँ आपके एजुगेटर पूर्णिमा और हम करेंगे वक्षीट 38 सब्जेक्ट आपका गडित है कक्षा आपकी सात्मी है और ये वक्षीट है तेस्वरवरी की पुर्णांक गुनन बार बार जमा करना जैसे बार बार जोड़ना जैसे पांच जमा पांच जमा मैंने इसको कितनी बार जमा कर दिया चार बार जमा कर दिया ठीक है तो सीधा मैं इसको चार बार जमा ना करके चार को ठीक है पांच से गुना कर जितनी बार ये रिपीट बार जमा ठीक है बार बार जमा मुझे बार बार जमा ना करना पड़े इसलिए मैं गुणा कर देती हूं जैसे पांच ठीक है जमा पांच जमा पांच कितनी बार पांच कितनी बार जमा हो रहा है तीन बार तो कितना हो गया पंदरा और इसको भी करोगे तो पांच और पांच तो देखो कॉस्चिन आपके आराम से हो जाएंगी ध्यान रखना आपके पूर्णाओं धनातमक पूर्णाओं धनात्मक का मतलब आपको पता है थेकर और रिनात्मक जो पूर्णाक वह गया नेगरिटिव तो जब नंबर जो है मैं यहां पर दो चीज़ी लिख रही हूं एक operation operation में किसको लिख रही हूँ जमा कर सकते हैं आप उसको घटा कर सकते हैं आप उसको ठीक है गुणा कर सकते हैं आप उसको भाग कर सकते हैं आप उसको ये चीज अलग हुई चिन तो दो ही हैं हमारे पास चिन किसका है जमा का या फिर घटा का नंबर के आगे चिन क्या हो गया माइनस माइनस है ठीक है तो क्या होगा ध्यान रखना है अगर दोनों नमबरों के आगे माइनस माइनस है तो माइनस से माइनस कर जाता है और यह मल्टिपलाई होके इतना आ जाएगा ठीक है और दो नमबरों के आगे प्लस प्लस है तो भी ठीक है प्लस ही आएगा प्लस 25 आएगा ठीक है लेकिन एक नमबर के आगे अगर माइनस है और एक नमबर के आगे क्या है प्लस है ठीक है तो क्या होगा तो साइन माइनस का आएगा ठीक है ओके माइनस का इसको ध्यान से करेंगे माइनस माइनस क्या हो जाएगा गुणा में अगर बीच में गुणा है तो दोनों के बीच में गुणा है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा सिंबल और उन दोनों को गुणा करके आप यहां पर लिख देंगे तो क्या होगा तो भी साइन क्या जाए और अंदर गुना हो जाएगी यह रूल आप लिख लो ठीक है इसको लिख लेंगे और यही आपके काम आने वाला है इसमें तुझे मालो कोई एक एंटीजर है आपने लिया माइनस थ्री इंटु फाइफ तो मैंने क्या बताया आप जिसके आगे कोई साइन नहीं होता है उसक कि एक तरह से कट गया गया णों आ गया थेक है तो इस केंगा चलो करते हैं तो यहाँ पे देखो इनोंने कहा है कि यडि एक धनात्मक और एक एक रियुणा क्या होगा तो माइनस परणी और दोनों क्या है तो हमारूम्म बताय को सोरी दोनों रिनात्मक हैं, तो क्या जाएगा, प्लस का ये भी आ जाएगा, ये समझ लो, अब ये है गुनन के अंत्रगत समवर्थ, किसी पुर्णांक, ए और भी, ठीक है, ए और भी के लिए, ए और भी एक पुर्णांक होता है, जो इनकी गुना करके आएगा, जैसे दो गुना चार, ठीक है, आठ आ गया, तो ये हमेशा पुर्णांक ही आएगा, जो इनकी गुना होगी, फिर करम वेनेमेता, करम वेनेमेता का मतलब है, आप तीन गुना पांच कर लो, या पांच गुना तीन कर लो, होता है लेकिन एक बाद बताओ अगर मैं पांच में से ठीक है मतलब एक बाद बताओ पांच में से पांच को तीन से भाग करो और तीन को पांच से भाग करो क्या सेम है नहीं है ना यानि कि भाग में करम वेनता नहीं होती लेकिन मल्टिप्लाई में करम वेनता होती है क्योंक खुद आ जाएगा, ओके, अब एक और प्रोपर्टी यहां से ध्यान देंगे, मालो इस प्रोपर्टी को बोलते हैं, सह चार रेता, सह चार रेता, सह चार रेता में क्या होता है, मालो ए गुणा, बी, गुणा, सी किया, तो ये भी, अब मैं लिख देती हूं यहां पे, लगा रेती हूं, क्या करूं, मैं क्या करने की कोशिश कर रहे हूं, समझेंगे आप ध्यान से, मैं यहां पे कह रही हूं, ए गुणा, बी लिखता हूं, और बाहर रख दू सी, तो ए भी कितनी वेल्यू है, दो, ए कितना था मेरा, दो था, भी कितना है, पांच, गुणा, इसमें ब्रेकेट रख लो, यहां पे ची, पांच, दूनी दस, गुणा ची, कितनी वेल्यू आई, साठी आई वेल्यू, साठी इदर आई थी, साठी इदर आई थी, तो इस प्रोपर्टी को बोलते हैं, सह चार रेता, ठीक है, सह चार रेता, कि यह और यह बराबर रहेगा लेकिन साइन देखो, यहां पे भी गुणा है, और यहां पे भी गुणा है, लेकिन अगर अंदर साइन कोई और हो, तो इस प्रोपर्टी को वित्रन गुण, यानि कि जो गुणा में होता है, जिसे मालों यहां पे कुछ है, बी प्लस सी, तो यह डिस्ट्रिबूट हो आगा और यह इसके पास भी आए, मतलब इसके पास भी चायेगा, तो ए गुणा भी हो जाएगा, जमा हो जायेगा, दोनों के पास जाएगा, एसे नहीं है कि सर अब्लस सी, ना जाएगा, पैसे कर सकते हैं अब पिआटिजऑ आपर रोपर्टी से ना Gerda हो एगा, वेसे 16 ऐसे भी ठीक है है ना यसे भी आगया हमारा तो इस प्रोपर्टी को वित्रन गुन बोलते हैं तो चलो अभ्यास करते हैं बच्चा कोश्चन कोरने की कोशिश करेंगे यहां पर तीन गुणा माइनस एक कितना हो जाएगा तीन गुणा एक क्या होगा एक से गुणा होता है तो नुमबर वही आता है प्लस माइनस क्या होता है माइनस आता है साइन जब डिफरेंट साइन होते हैं क्योंकि तीन क्या कि कुछ नहीं तो इसके आगे प्लस का साइन है तो माइन आजाएगा, sin तो positive रहेगा, मतलब sin प्लस का आएगा, 630 हो जाएगा इसका अंसर, क्या आजाएगा इस वाले का अंसर, 630, फिर 0 से multiply कर देंगे, तो 0 ही बन जाएगा, इसमें minus से ये minus कट जाएगा, minus से ये वाला minus कट जाएगा, तो 316 आजाएगा अंसर, क्योंकि 1 से गुणा करने के बाद तो number खुद ही आजाता है, तीक है, अब यहाँ पर देखो, अब यह ध्यान से समझने वाली चीज़ है, थोड़ा सा मैं time लगा के समझाती हूँ आपको, इसने कहा minus का 3 गुणा में dash is equal to, क्या कह रहा है, यहाँ पर मतलब मिर को plus का बात है, product में plus का बात है, जब या तो दो नो minus के हूँ, यहाँ पर फिलस के हूँ, ठीक है, तो दोनो minus के, मतलब यहाँ पर जो number है, अब एक minus का है, तो दूसरा तो प्लस का नहीं कर सकती, क्योंकि अगर plus का आएगा, तो plus minus माइनस रह जाएगा, तो मेर को क 27 अब 5 देखेंगे 5 गुणो मैंनस का 35 किया कह रहा है 5 गुणा डैश decole 45 तो मैंस का 5 के पास तो मैस है नहीं 5 तो प्लस का है तो इसमारा चैके चलते हैं यहां नेक्स्ट पर चलते हैं यहां पपर यहां पर देखेंगे, अब माइनस की रहagan Tax, चरहर भी और 6 1, तो इसलिए शाइध की आएगा यहां साथ 3. सब्सक्राइब दोणों सान दिफ्रेंट और जिरो से मल्टिप्लाइब तब 16-0 नहीं हो तो यहां पे एंसर आगया आपका माइनस का सेवन ठीक है और यहां पे एंसरा गया माइनस का नाइन तो यह होगी है अगर कोई डाउट है तो कमेंट करके पूच सकते हैं थैंक यू है वनाइस दे में गोड ब्लेस यू अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा